नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम लोग फिर से सॉल्व करेंगे Rajasthan CHO Model Paper की आंसर की। आज का हमारा मॉडल पेपर होगा सेकंड, फर्स्ट की हमने पहले डिस्कस कर ली है, आज हम सेकंड मॉडल पेपर की आंसर की डिस्कस करेंगे। पेपर आप सभी को हमारे Telegram group और चैनल के अंदर मिल ही गया है, जिनको नहीं मिला है वो टेलीग्राम पे जाए और वहाँ पर सर्च करें नर्सिंग चैलेंजर्स, आपको हमारे ग्रुप में ऐड होना पड़ेगा तभी आपको ये पेपर मिल पाएंगे, अदरवाइज़ आपको यूट्यूब पे हमारी जो क्लासेज है वो तो आपको मिल ही जाएगी। चलिए, जिन्होंने भी अपने आंसर्स दिए हैं वो सभी एक बार मैच कर लीजिए, आपने किस क्वेश्चन का क्या आंसर दिया है और किस क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए था। चलिए हम फटाफट से इस पूरे पेपर के आंसर की सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको पहला सवाल जो पूछा गया था बहुत ही अच्छा सवाल है, हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए। देखिए क्या पूछा गया है, in India NDD has been observed on dash every year. आपको सिंपल सा सवाल ये पूछा गया है कि इंडिया में जो एनडीडी है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है या फिर कब ऑब्जर्व किया जाता है एवरी ईयर। अब आपको ये पता होना चाहिए सबसे पहले तो कि एनडीडी है क्या, तभी तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। अब जिनको पता ही नहीं है एनडीडी है क्या, वो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ही नहीं, डायरेक्ट वो ई ऑप्शन के साथ जाएंगे और ई को गोला करके आ जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि एनडीडी का मतलब होता क्या है। एनडीडी का मतलब है नेशनल डीवॉर्मिंग डे। इंडिया के अंदर जो नेशनल डीवॉर्मिंग डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये आपको सिंपल सा सवाल पूछा गया। ऑप्शंस आपके हैं टेंथ मार्च, टेंथ जनवरी, टेंथ फरवरी, टेंथ अप्रैल। अभी जो चल रहा है मंथ वो चल रहा है आपका फरवरी। तो यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन सी किया है बिल्कुल सही जवाब है, ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेशनल डीवॉर्मिंग डे जो है वो 10 फरवरी को मनाया जाता है और जो नेशनल डीवॉर्मिंग की जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो क्या है, एल्बेंडाजोल। ये भी आपको ध्यान रखना है, एल्बेंडाजोल। एल, एल्बेंडाजोल की जो डोज है वो एडल्ट वन में 400 mg होती है और जो भी इन्फेंट्स होते हैं, चिल्ड्रंस होते हैं, उनमें 200 mg होती है। ठीक है, ये भी आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following records muscle tone. Muscle tone को रिकॉर्ड जो है किस में किया जाता है, फिर किस में हम जो है मसल टोन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शंस आपके, सबसे पहला है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ यानी कि ईईजी, नेक्स्ट है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ यानी कि ईसीजी, नेक्स्ट है इलेक्ट्रोऑक्यूलोग्राफ यानी कि ईओजी, नेक्स्ट है इलेक्ट्रोमायोग्राफ यानी कि ईएमजी। बिल्कुल जैसा नाम वैसा काम। जैसे कि यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है मसल टोन, मसल जो है इससे रिलेटेड कौन सा वर्ड है वो देख के आप इस ऑप्शन में आप सही जवाब दे सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सा है। यहाँ पे ऑप्शन डी जो है उसमें आपको वर्ड एक दिया गया है मायो, यानी कि ये इंडिकेट करता है किसको, मसल को। तो यहाँ पे आपका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। जिन्होंने भी डी किया है बिल्कुल सही जवाब है। अब देखिए यहाँ पे जो तीन और ग्राफ है वो कौन से हैं। ईईजी, इसके बारे में आपको पता ही है कि ब्रेन की एक्टिविटी को अगर मॉनिटर करना है तो ईईजी करते हैं। अगर हार्ट की हार्ट की जो एक्टिविटी है उसको मॉनिटर करना है तो ईसीजी करते हैं। अब सर ये ईओजी क्या आ गया, इसमें भी जो नाम है उसी में इसका काम है। यानी यहाँ पर देखिए ओक्यूलो, ओक्यूलो जो है वो रिलेटेड है आई से, मतलब आई की एक्टिविटी को चेक करना है तो इलेक्ट्रो ऑक्यूलोग्राफ जो है इससे हम उसकी जो भी मॉनिटरिंग है वो कर पाएंगे। तो यहाँ पे तीनों चारों का मतलब जो है वो आप सभी को समझ में आ ही गया है। यहाँ से कोई भी क्वेश्चन अब आपका गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। A patient has just had perineal surgery, which type of bath should the nurse expect a physician to order for this patient? एक पेशेंट है जिसकी पेरिनियल सर्जरी हुई है, अब आप एज ए नर्स जो है क्या एक्सपेक्ट करेंगे फिजिशियन कौन से टाइप की बात के लिए आपको ऑर्डर देगा। कुछ बात के आपको नाम दिए हुए हैं, देखिए कौन कौन से हैं। First sponge bath, next tub bath, next bed bath, next sitz bath. बिल्कुल यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन डी किया है बिल्कुल सही जवाब है। सिज बाथ जो है इसके लिए है जो है फिजिशियन जो है आपको ऑर्डर देगा और एज ए नर्स आपको सिज बाथ जो है वो करवाना होगा। किसके लिए, जब कोई पेशेंट आपके सामने कौन सा हो, पेरिनियल सर्जरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन कॉम्प्लिकेटेड आपको इसलिए लग रहा है क्योंकि आपको जो है मैच करना नहीं आता है, मतलब आपको जो है अरेंज करना नहीं आ रहा है, इसलिए आपको ये क्या लग रहा है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है। बाकी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं है। देखिए यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है, arrange the following stages of communication process in order of occurrence. यहाँ पे जो कम्युनिकेशन प्रोसेस की जो स्टेजेस है उनको आपको अरेंज करना है। आप सभी जानते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस की स्टेज, लेकिन यहाँ पे आपको अरेंज करना है, यानी कि अलग अलग जो है आपको यहाँ पे ऑप्शंस जो दिए गए हैं स्टेज के, इनको आपको सही क्रम में लिखना है। यहाँ पे देखिए पहला sender, next decoding, next channel, next encoding, next receiver. तो यहाँ पे सबसे पहले जो है आपको एक जो स्टेज है उसका तो पता चल ही गया कि जो सेंडर है वो सबसे पहले आएगा, ठीक है, रिसीवर जो है वो सबसे लास्ट आएगा, ठीक है। दो चीज़ें आपको पता चल गई। तो एक और पाँच जो है तीन ऑप्शन में आ रहा है, एक और पाँच जो है वो कितने ऑप्शन में आ रहा है, तीन ऑप्शन में आ रहा है। अब आपको जो है इन तीन में और चेक करना पड़ेगा कि कौन सा पहले आएगा उसके बाद क्या आएगा। तो देखिए सबसे पहले आ गया आपका सेंडर, उसके बाद आ गया आपका रिसीवर, मतलब लास्ट में आ गया आपका रिसीवर। तो सेंडर जो है उसके बाद आपका आता है एनकोडिंग, एनकोडिंग जो है वो आपका आता है उसके बाद चैनल, चैनल से आपका क्या होता है डिकोडिंग, उसके बाद में आपका आता है रिसीवर। यानी कि एक चार तीन दो पाँच कौन से ऑप्शन में है वो देखिए, यहाँ पे ऑप्शन जो सी है वो बिल्कुल सही जवाब है। तो जिन्होंने ऑप्शन सी किया है बिल्कुल सही जवाब है। ऐसे क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे जब आपका एग्जाम होगा। ये मैं नहीं कहता कि ऐसा सेम यही क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन कोई सा भी हो सकता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपको ज़रूर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a patient receiving a tube feeding develop diarrhoea, the nurse understand that the primary reason tube feeding cause diarrhoea is because they are.
बिल्कुल सिंपल सा सवाल आपको पूछा गया कि पेशेंट है जिसको ट्यूब फीडिंग चल रही थी और ट्यूब फीडिंग की वजह से क्या हुआ है, डायरिया हुआ है। अब जो नर्स है वो जानती है कि ट्यूब फीडिंग की वजह से डायरिया हुआ है, तो इसका कारण क्या है, मेन जो प्राइमरी रीजन है वो क्या है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इक्टेरिक, नेक्स्ट आइसोटोनिक, नेक्स्ट है हाइपोटोनिक, नेक्स्ट है हाइपरटोनिक। तो यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन डी किया है बिल्कुल सही जवाब है, यानी कि हाइपरटोनिक सॉल्यूशन या फिर हाइपरटोनिक अगर फीडिंग पेशेंट को दी जाती है तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, डायरिया। तो इसका जो मेन रीजन है डायरिया का वो क्या है, हाइपरटोनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, MTP act was passed by parliament in. बिल्कुल सिंपल सा सवाल पूछा गया है कि पार्लियामेंट के अंदर एमटीपी एक्ट जो है वो कब पास हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन है 1961, नेक्स्ट 1961 सॉरी 1971, नेक्स्ट 1981, नेक्स्ट 1972। यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन बी किया है बिल्कुल सही जवाब है, जिन्होंने डी किया है उनका गलत जवाब है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, When a person has a fever and diaphoresis how would the urine output be described. बिल्कुल सिंपल सा सवाल आपको ये पूछा गया है कि एक पर्सन है जिसको फीवर या फिर डायफोरेसिस हुआ है, तो इसकी वजह से इसके यूरिन आउटपुट में क्या देखने को मिलेगा, क्या करेक्टरिस्टिक फीचर्स होंगे जो पेशेंट है फीवर या फिर डायफोरेसिस का। तो यहाँ पे ऑप्शंस देखिए, पहला आपको दिया गया decreased and highly concentrated, next decreased and highly diluted, next increased and concentrated, next increased and dilute. यहाँ पे ई ऑप्शन उनके लिए है जिनको नहीं आता है। यहाँ पे आपका जो राइट आंसर होगा और जिन्होंने किया है वो है आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए जिन्होंने भी किया है उनका बिल्कुल सही आंसर। अगर कोई पर्सन फीवर या डायफोरेसिस का है तो उसका जो यूरिन होगा वो डिक्रीज जो है डिक्रीज एंड हाईली कंसनट्रेटेड होगा। कंसंट्रेशन तो डिक्रीज मतलब ज़्यादा होगी, लेकिन यूरिन आउटपुट जो होगा वो कितना होगा, कम होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is a positive symptom of schizophrenia except. यहाँ पे एक्सेप्ट से वैसे सवाल पूछा गया है, लेकिन ऑप्शंस जो है वो पॉजिटिव सिम्टम ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया के ही रह गए हैं, इसलिए एक बार के लिए इस एक्सेप्ट को जो है आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए, कट कर दीजिए। इसके रिगार्डिंग भी मैं बता दूंगा। यहाँ पे देखिए आपको सवाल में पूछा गया है कि पॉजिटिव सिम्टम ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया कौन कौन से हैं। ऑप्शंस आपके सामने है, फर्स्ट है हेल्यूसिनेशन, नेक्स्ट है इल्यूजन, नेक्स्ट है एजिटेशन, नेक्स्ट है एपैथी, नेक्स्ट है एनहेडोनिया। तो पॉजिटिव सिम्टम्स जो है आपके वो आपके हैं फर्स्ट एंड सेकंड, ये तो बिल्कुल है ही है, ये तो आप सभी को पता है। लेकिन अब आपके जो कन्फ्यूजन हो रहा है वो हो रहा है आपके तीन ऑप्शंस में, थ्री फोर एंड फाइव। तो यहाँ पे जो फोर एंड फाइव है वो तो बिल्कुल भी नहीं है। जो एक ऑप्शन और बचता है वो कौन सा बचता है, थर्ड, यानी कि एजिटेशन। ये भी पॉजिटिव सिम्टम ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया ही है। अगर आपको एक्सेप्ट से सवाल, जैसे कि यहाँ पे एक्सेप्ट लिखा है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस जो डाले गए हैं मतलब डाले गए हैं वो सारे पॉजिटिव सिम्टम के ही डाले गए हैं। एक्सेप्ट से अगर पूछा जा रहा है तो यहाँ पे ऑप्शन में आपको फोर एंड फाइव ओनली ज़रूर दिया जाएगा। तो यहाँ पे जिन्ह जिन्होंने भी ऑप्शन बी किया है एक्सेप्ट को कट कर दीजिए। एक्सेप्ट को कट करने के बाद जिन्होंने भी ऑप्शन बी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है।
ठीक है। बाकी अगर एक्सेप्ट पूछे तो आप आंसर में करना फोर एंड फाइव ओनली। बाकी ये ऑप्शंस इधर उधर और हो सकते हैं जब भी एग्जाम हो, ऐसा कोई क्वेश्चन बने तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, most common complication associated with IUD is. Intrauterine device जब किसी भी महिला को लगाई जाती है तो इसका मोस्ट कॉमन जो कॉम्प्लिकेशन है वो क्या होता है, ये आपको सिंपल सा पूछा गया है। फर्स्ट है ब्लीडिंग, नेक्स्ट है पेन, नेक्स्ट है परफोरेशन एंड नेक्स्ट है एक्टोपिक प्रेगनेंसी। एक्टोपिक प्रेगनेंसी बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन है, परफोरेशन होता नहीं है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन और बचते हैं। इन दोनों ऑप्शंस में आप कंफ्यूज होकर कोई पेन करके आता है, कोई ब्लीडिंग करके आता है। तो जो ब्लीडिंग करके आता है उसको तो पूरे नंबर मिल जाते हैं और जो पेन करके आता है उसका एक नंबर जो है one point three sorry zero point three जो है वो और माइनस हो जाता है। तो यहाँ पे मोस्ट कॉमन जो कॉम्प्लिकेशन है आईयूडी का वो क्या है, ब्लीडिंग है। बिल्कुल सिंपल सा सवाल है, बहुत बार ये पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which oxygen delivery device would the nurse expected to use use to provide the highest concentration of oxygen to a patient who is breathing spontaneously. कोई पर्सन है जो ब्रीदिंग जो है स्पॉन्टेनियसली कर रहा है, उस पर्सन को आपको क्या करना है, ऑक्सीजन देना है। ऑक्सीजन डिलीवरी डिवाइस का नाम बताइए जिससे आप हाईएस्ट कंसंट्रेशन में ऑक्सीजन पेशेंट को प्रोवाइड करवा सके। आपके सामने ऑक्सीजन जो डिलीवरी डिवाइसेज है उनके नाम सामने दे रखे हैं। फर्स्ट है partial rebreather mask, next non rebreather mask, next है सिंपल मास्क, नेक्स्ट वेंचुरी मास्क। तो बहुत बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, option B. Non rebreather mask जो है इससे हम हाईएस्ट कंसंट्रेशन में ऑक्सीजन पेशेंट्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये हमारे ये जो टेन क्वेश्चंस थे, दस क्वेश्चंस थे, ये बिल्कुल ईजी लेवल के थे। अब आते हैं आपके लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को मैच करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहला सवाल आया जिसमें आपको एक तरफ फिर डिजीज दी गई है, दूसरी तरफ आपको पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म बताने हैं। तो देखिए पहला देखिए वोफिंग कफ। ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक मैं तरीका और बता देता हूँ साथ ही। तरीका तो वही है कि आपको देखो पढ़ के तो जाना ही पड़ेगा। तरीका यह है कि जैसे मान लीजिए यही क्वेश्चन है एग्जाम में एज इट इज़ क्वेश्चन आ गया। अब आपको वूफिंग कफ है इसका पता नहीं है कि इसका जो है पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है। चलो मान लीजिए आपको इसका पता नहीं है, आपको टिटनेस के बारे में तो पता है कि टिटनेस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, तो आप फटाक से अपना आंसर कर देंगे कि टिटनेस जो है, सॉरी यहाँ पे टिटनेस जो है वो आपका क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी से फैलता है। तो यहाँ पे डिजीज एंड पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म आपने डी का जो है सेकंड ढूंढ लिया, मतलब डी का सेकंड दो ऑप्शन में आ रहा है। चलिए कोई बात नहीं, आपको टिटनेस के साथ साथ आपको स्केबीज के बारे में भी पता है या फिर स्केबीज के बारे में पता नहीं है तो आप एंटेरिक फीवर को चूज करेंगे। एंटेरिक फीवर के बारे में आपको पता है कि ये साल्मोनेला टाइफी से होती है, यानी कि बी का फोर होगा, तो बी का फोर यहाँ पे दोनों में ही हो रहा है।
चलिए अब आप एक का और देखिए, क्योंकि दो ऑप्शंस तो जो है सिमिलर मिल ही जाएंगे, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन आपको और देखना पड़ेगा। अब आपको पता है कि वूफिंग कफ जो है इसको पर्ट्यूसिस के नाम से जाना जाता है, तो इसका जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होगा इसके नाम से ही होगा, बोर्डोटेला पर्ट्यूसिस। तो ऑप्शन थर्ड जो है यहाँ पे देखिए ए का तीन, बी का चार, अब जो बच गया वो किसका है, इसके बीच का सार्कोप्टीज स्केबियाई जो है वो इसके बीच का क्या है, पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म। तो यहाँ पे देखिए जो सी है उसका दो जो है फर्स्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी है वो बिल्कुल सही जवाब है। जिन्होंने ऑप्शन डी किया है उनका आंसर गलत है, ऑप्शन बी जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। मतलब यहाँ पे जैसे कॉम्प्लिकेटेड जो है ऑप्शंस मैंने डाले हैं, बाकी ऐसे इतने कॉम्प्लिकेटेड ऑप्शंस नहीं आएंगे। अगर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो एक या दो आप जब मिलाएंगे तो आप बाकी की जो है आपके ऑटोमेटिकली मैच हो जाएंगे। तो ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, एक या दो जो है वो मिल जाते हैं, उसके बाद आपको डायरेक्टली आंसर करना है। बाकी घर पे आके उस पेपर को बाकी और पढ़ लेना कि हाँ मैंने ये किया था और ये बाकी के इसमें मैच हो रहे थे, यानी कि दो मैच हो गए तो बाकी जो है इसमें मैच हो रहे हैं, तो वो आप घर पर आके पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को मैच करना है। तो देखिए यहाँ पे कुछ टेस्ट के नाम दे रखे हैं और सामने कुछ डिजीज़ कंडीशन के नाम या फिर उनके माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नाम दे रखे हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो कैसे भी पूछा जा सकता है। अब आप कहेंगे सर ये से ऐसे कैसे क्वेश्चंस कहाँ से ला रहे हो, तो कहीं से भी बन सकता है क्वेश्चन, तो कोई ज़रूरी थोड़ी आपको यही पूछे कि सिक टेस्ट जो है वो डिप्थीरिया के लिए करते हैं, तो यहाँ पे तो डिप्थीरिया वर्ड है ही नहीं, तो सर हम कैसे करेंगे? करेंगे, बिल्कुल करेंगे। डिप्थीरिया का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तभी तो आप उसको सॉल्व कर पाओगे। तो यहाँ पे देखिए पहला है सिक टेस्ट, तो सिक टेस्ट जो है उसके लिए कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरिया यानी कि डिप्थीरिया के लिए हम सिक टेस्ट करते हैं, और डिप्थीरिया का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, Corynebacterium diphtheria. Next Mantoux test, जिसको परकेट टेस्ट भी कहते हैं, तो इसके बारे में तो सभी को पता है कि टीबी के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? टीबी के लिए। तो टीबी का माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए, तो इसका तो सामने ही लिखा हुआ है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो यहाँ पे मिलाते जाइए साथ साथ, ए में तीन, बी में दो, तो दो ऑप्शंस आपके सामने। अब आपको सी का और देखना पड़ेगा। अब आप कहेंगे सर सी का तो हमें पता ही नहीं है कि लेप्रोमाइन टेस्ट किसके लिए करते हैं, कोई बात नहीं, इसको छोड़ दीजिए। नेक्स्ट विडाल टेस्ट के बारे में तो आपको पता ही होगा। विडाल टेस्ट को आप मैच कीजिए। विडाल टेस्ट जो है वो टाइफॉइड के लिए करते हैं। टाइफॉइड का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो है वो साल्मोनेला टाइफी होता है, तो यानी कि विडाल टेस्ट जो है वो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए डी का फोर्थ कौन से में आ रहा है, दो ऑप्शंस अपने चूज कर लिए बी एंड सी, तो डी का फोर्थ जो है सी के अंदर आ रहा है, यानी कि आपको लेप्रोमाइन टेस्ट देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, डायरेक्ट आपका आंसर आ गया। अब जो बच गया वो आपका लेप्रोमाइन टेस्ट का हो जाएगा। लेप्रोमाइन टेस्ट लेप्रोसी के लिए करते हैं, और लेप्रोसी का ही दूसरा नाम क्या है, हेंसन डिजीज। अगर यहाँ पे लेप्रोसी में ऑप्शन में देता तो आप डायरेक्टली इसको अटेंड कर लेते, लेकिन आपके थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ, आपको जो है क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट लगा। ऐसे ही होता है, एग्जामिनर क्या करता है, क्वेश्चंस तो वही होते हैं, वही लैंग्वेज होती है जो आपने पढ़ रखी है, लेकिन वो थोड़ा सा घुमा फिरा के आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कुछ जो है फाउंडर के नाम आपको दिए गए हैं और आपको बताने हैं कि किस कौन सा किस नाम से जाना जाता है। यहाँ पे पहला आपको दिया गया है फर्स्ट साइकेट्रिक नर्स। अब आप कहेंगे सर मेरे को तो ये नहीं पता कि फर्स्ट साइकेट्रिक नर्स कौन थी। चलिए कोई बात नहीं, इसका नहीं पता है। फादर ऑफ साइकेट्रिक के बारे में तो आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। फाउंडिंग फादर ऑफ साइकेट्रिक जो है वो कौन है? सिगमंड फ्रूड। तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शंस आ गए आपके सामने, बी का फोर्थ, तो ए का वन, यानी कि आपके सामने लिखा हुआ है कि जो फर्स्ट साइकेट्रिक नर्स है वो कौन है? लिंडा रिचार्ड्स। तो यहाँ पे देखिए एक, ए का एक और बी का चार, दो ऑप्शंस आ गए। अब आपको दो और देखने हैं। अमेरिकन साइकेट्रिक कौन है ये मेरे को नहीं पता सर। इसके बाद में एक आ रहा है आपके डिमेंशिया प्रेकॉक्स। डिमेंशिया प्रेकॉक्स के बारे में सर मेरे को ज़रूर पता है, तो कर दीजिए डिमेंशिया प्रेकॉक्स का। डिमेंशिया प्रेकॉक्स जो है वो टर्म किसने दी थी? एमाइल क्रेपलिन, क्रेपलिन ने दी थी। और ये अभी रिसेंटली एम्स नॉर्सेट में भी पूछा गया था, ध्यान रखिएगा ऐसे सवाल एम्स नॉर्सेट में भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो बच गया वो कौन है आपका? American psychiatry, father of American psychiatry Benjamin Rush जो है वो आपका फादर ऑफ अमेरिकन साइकेट्री हो जाएगा। तो यहाँ पे बिल्कुल सिंपल सा सवाल था और सिंपल सा आपको जवाब यहाँ पे देखना है। तो देखिए पहले का एक हो गया, दूसरे का चार हो गया और तीसरे का दो हो गया और डी जो है फोर्थ का जो है तीन हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है। एक तरफ आपको वैक्सीन के नाम दे रखे हैं, दूसरी तरफ आपको रूट बताने हैं कि किस रूट से कौन सी वैक्सीन जाती है। पहला ही जहाँ पे डोज का नाम दिया हुआ पेंटावेलेंट, नेक्स्ट है जापानीज। आपको दोनों का ही पता नहीं है कि सर हमें तो दोनों का ही पता नहीं है। अब आपको ओपीवी का तो पता ही है कि ये ओरली जाती है, कोई बात नहीं। सी का फोर्थ देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस में है सी का फोर्थ। नेक्स्ट बीसीजी है तो इंट्राडर्मल जाती है, तो यहाँ पे इंट्राडर्मल जो है ये आपको देख लेना है, मतलब डी के अंदर क्या आएगा, फर्स्ट आएगा। तो आपने दो चीज़ देख ली यहाँ पे, दो चीज़ देखते ही आपका ऑप्शन जो बी है वो सही हो गया, मतलब ए जो है इसका क्या आ जाएगा सेकंड, यानी इंट्रामस्कुलर। जापानीज जो है वो आपकी थर्ड हो जाएगी, यानी कि सबक्यूटेनियस। जापानीज और जो मिजल्स है दोनों ही सबक्यूटेनियस रूट से दी जाने वाली वैक्सीन है। तो इस प्रकार से आप इनको मैच कर सकते हैं। दो जब आप मैच कर लेंगे, लेकिन शर्त ये है कि सही से आप मैच करोगे तो आपका आंसर जो है वो बिल्कुल सही होगा। अदरवाइज आप अगर गलत मैच करके आ रहे हो, दो ऑप्शंस को अगर आपने सही से पकड़ लिया और ऑप्शंस में ज़्यादा डिफिकल्ट ऐसे आते नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे अगर आपने दो पकड़ लिए तो मतलब आपने क्वेश्चन को सही से कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को मैच करना है और यहाँ पे कुछ साइन दे रखे हैं, बिल्कुल सिंपल सा सवाल है और बहुत बार यहाँ से ये जो साइन आपको दे रखे हैं ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। पहला देखिए चैडविक साइन, जिसको जैक्यूमर साइन के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा चैडविक साइन और जैक्यूमर साइन दोनों एक ही है, ऐसा ना हो कि जैक्यूमर साइन पूछे तो आप कुछ और ही करके आ जाओ, है ना। चैडविक साइन को ही जैक्यूमर साइन कहते हैं, कभी कभार चैडविक पूछ लिया जाता है, कभी कभार जैक्यूमर पूछ लिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे चैडविक साइन जो है ये इसको मैच करना आपको लिस्ट सेकंड से। चैडविक साइन का मतलब क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। चैडविक साइन या जैक्विमर साइन का मतलब होता है bluish discolouration of vagina. Vagina का ब्लूइश डिस्कलरेशन होना क्या कहलाता है, चैडविक साइन। नेक्स्ट आपका ओजिएंडर साइन। ओजिएंडर साइन आप यहाँ पे मैच करते जाइए, ए में दो, ए में दो, बी में चार, तो मतलब आपका जो है दो ऑप्शंस तो आपको पता चल गए। बी का क्या हो जाएगा चार। ओजिएंडर साइन का मतलब है pulsation can be felt at the lateral fornix of vagina. जो लेटरल फॉर्निक्स ऑफ वेजाइना है वहाँ पे जो है पल्सेशंस होंगे, उनको क्या बोलते हैं, ओजेंडर साइन। नेक्स्ट आता है आपका पिस्काक साइन। पिस्काक साइन का मतलब होता है asymmetrical enlargement of uterus in early pregnancy due to lateral implantation. Implantation जो है वो लेटरल होने की वजह से जिस तरफ जो है बेबी मूव ऑन होना चाहिए था उस तरफ ना होकर अदर साइड है ना, एसिमेट्रिकल साइड में जो है वो बेबी इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। तो वो कंडीशन कहलाती है आपका पिस्काक साइन। जो बच गया वो आपका क्या है, हेगार साइन। हेगार साइन यानी कि softening of the lower part of the uterus. तो यहाँ पे जो डी है उसका क्या हो जाएगा, थर्ड। तो डी का थर्ड जो है ऑप्शन सेकंड के अंदर है, तो यानी कि आपके सारे के सारे यहाँ पर मैच हो रहे हैं, तो ऑप्शन बी जिन्होंने किया है बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, match list first and list second. यहाँ पे देखिए एक तरफ आपको डिजीज दे रखी है, ऑक्यूपेशनल डिजीज कंडीशन, दूसरी तरफ आपको डस्ट के नाम दे रखे हैं कि कौन सी डस्ट की वजह से कौन सी ऑक्यूपेशनल डिजीज होती है। तो देखिए फर्स्ट एंथ्रेकोसिस। एंथ्रेकोसिस जो है वो आपकी कॉल डस्ट से होने वाली डिजीज कंडीशन है। नेक्स्ट साइड्रोसिस, ये आपकी आयरन डस्ट से होने वाली डिजीज कंडीशन है। तो यहाँ पे आप मैच करते जाइए, ए का तीन, बी का चार, यहाँ पे दो ऑप्शन आ गए। अब आपको सी और देखना पड़ेगा। बेगोसोसिस, जो बेगेसोसिस है ये आपकी शुगर कैन डस्ट से होने वाली डिजीज कंडीशन है, यानी कि सी का वन आ जाएगा। नेक्स्ट आपका फार्मर्स लंग्स डिजीज, ये आपकी मोल्डी हैज ग्रेन डस्ट जो है इससे होने वाली डिजीज कंडीशन है। यहाँ पे जो है आपका ऑप्शन, ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही जवाब है। जिन्होंने भी ऑप्शन सी किया है बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ आपको दे रखा है पेन और दूसरी तरफ आपको दे रखा है कॉजेज, यानी कि ये जो पेन हो रहे हैं ये इनके कारण है। सामने जो लिस्ट सेकंड है उसमें कारण है। फर्स्ट है pain in any side of lumbar area. Lumbar area में अगर कहीं भी पेन होता है तो इसका कारण क्या है, इसका कारण है रीनल या फिर यूरेट्रिक कॉजेज। रीनल या यूरेट्रिक कॉजेज की वजह से क्या हो रहा है, लंबर एरिया में पेन हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे मिलाते जाइए साथ साथ, ए में टू, बी में फोर, तो बी का तो आपका फोर्थ आ ही गया डायरेक्टली कि जो शिफ्टिंग टुवर्ड्स मिड लाइन या एपिगेस्ट्रियम जो पेन होता है वो किसकी वजह से होता है, गैस्ट्राइटिस की वजह से। अब आपको दो और देखने होंगे। सुप्रा प्यूबिक पेन, सुप्रा प्यूबिक पेन जो है वो होता है आपका यूरिनरी या फिर यूट्राइन कॉजेज की वजह से। जो बच गया वो आपका डी का आ जाएगा। पेन इन लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियम, अगर लेफ्ट हाइट्रो हाइपोकॉन्ड्रियम में पेन हो रहा है तो इसका रीजन क्या है, इसका कॉज क्या है, वह है टेंडर स्प्लेनिक। स्प्लेनिक टेंडरनेस की वजह से जो है लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियम में पेन होता है। तो इस प्रकार से आपको मैच करना है, हो सकता है ये सवाल पूछ लिया जाए, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी आपको मैच करना है लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को। एक तरफ आपको एंटी टीबी ड्रग दे रखी है, दूसरी तरफ आपको इनके साइड इफेक्ट दे रखे हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहला यहाँ पे आपको दिया गया है इथाम्ब्यूटोल। इथाम्ब्यूटोल की वजह से क्या होता है ये आपको पहले पता होना चाहिए। इथाम्ब्यूटोल से क्या होता है, इथाम्ब्यूटोल से होता है आपका विजुअल टॉक्सिसिटी। तो ए जो है उसका सेकंड हो जाएगा, ए का सेकंड। अब देखिए दो ऑप्शन में आ रहा है तो बी का फोर्थ हो जाएगा रिफाम्पिसिन। सर बिल्कुल रिफाम्पिसिन का तो हमें पता है रेड ऑरेंज यूरिन होता ही होता है, तो यहाँ पर रेड ऑरेंज यूरिन। अब आपको दो का और देखना पड़ेगा, तो आइसोनियाजाइड, आइसोनियाजाइड का जो साइड इफेक्ट होता है वो होता है आपका पेरिफेरल न्यूराइटिस। नेक्स्ट आपका जो बच गया उसका वो देख लेना उधर स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन का होता है आपका ओटोटॉक्सिसिटी। तो बिल्कुल सिंपल सा सवाल है, लेकिन ये आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड इसलिए हो गया क्योंकि ये आपको मैच करने हैं, तो मैच करने में थोड़ा सा जोर आता है आपको, और जोर वैसे नहीं है क्योंकि जोर आपको मिलान करने में नहीं आ रहा है, आपको दिमाग में जोर डालना पड़ रहा है, है ना, इसलिए आपको जो है ना ये ऐसे क्वेश्चन है ना गलत हो जाते हैं आप सभी के। तो यहाँ पे देखिए आपने मैच किया, तो मैच करने के बाद में जो आपका राइट आंसर बना वो कौन सा बना, ऑप्शन सेकंड, ए का टू, बी का फोर, सी का थ्री एंड डी का वन। सॉरी यहाँ पे ऑप्शन जो है फर्स्ट बना आइसोनियाजाइड पेरिफेरल न्यूराइटिस और डी जो है उससे ऑटोटॉक्सिसिटी। तो डी का थ्री है, ये एक ही ऑप्शन में आ रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ आपको कुछ कंडीशंस दे रखी है, डिजीज कंडीशंस, दूसरी तरफ उनके दूसरे नाम या फिर उनकी वजह से क्या हो सकता है ये कुछ आपको दिया हुआ है। फर्स्ट है पेरोटाइटिस, बिल्कुल सिंपल सा सवाल है, और यहाँ पे पेरोटाइटिस का मतलब है inflammation of the parotid gland, यानी कि एक का क्या हो गया, एक का तीन, ठीक है। नेक्स्ट बी का दो, तो यहाँ पे दोनों ऑप्शंस में बी का दो आ रहा है, मतलब मम्प्स को और किस नाम से जाना जाता है, एपिडेमिक पेरोटाइटिस के नाम से। नेक्स्ट आती है आपकी क्रॉन्स डिजीज, क्रॉन्स डिजीज को और किस नाम से जाना जाता है, रीजनल एंट्राइटिस। सी का फोर हो जाएगा, तो डी का जो है वो आपका फर्स्ट हो जाएगा, यानी कि सेलोलिथियासिस जो है इसका मतलब होता है सेलाइवरी कैलकुलस, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। आज के इस पार्ट का अपना लास्ट सवाल, बाकी जो नेक्स्ट पार्ट है वो जल्द ही हम आप लोगों को कल जो है पेपर प्रोवाइड करेंगे, उसके बाद में आपको आंसर की प्रोवाइड करेंगे। देखिए यहाँ पे लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को आपको मैच करना है। एक तरफ आपको डिजीज कंडीशन दे रखी है, दूसरी तरफ आपको इन्फेक्शियस एजेंट जो है वो बताने हैं, ठीक है। पहला है कैंक्रोइड, आपको नहीं पता है कि कैंक्रोइड जो है वो किसकी वजह से होता है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट वालों को चेक कर लीजिए, लेकिन मैं तो अभी बता दूंगा फिलहाल, लेकिन मैं आपको एक बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। मतलब आपको कैंक्रोइड के बारे में नहीं पता है, कोई बात नहीं, आप डायरेक्टली सिफिलिस पे आ जाइए। सिफिलिस का तो आपको पता है कि ट्रेपोनेमा पैलिडम से होने वाली डिजीज कंडीशन है। तो चलिए डी का तीन देखिए, यहाँ पे डी का तीन जो है दो में आ रहा है। नेक्स्ट देख लीजिए बैक्टीरियल वेजाइनोसिस, इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म या फिर इन्फेक्शियस एजेंट जो है वो क्या है, गार्डिनरेला वेजाइनेलिस, यानी कि फोर्थ।
जो है सी का फोर्थ हो जाएगा, यानी कि एक ऑप्शन है जो बी है, इसमें सी का फोर्थ एंड डी का क्या हो रहा है थर्ड। तो जो कैंक्रोइड और जेनाइटल एंड एनाल वर्ड्स के बारे में आपको नहीं पता था वो आप जो है इसमें पता कर सकते हैं, बाकी जो है ऑप्शंस आपके यहाँ पे मिल जाएंगे। तो बिल्कुल इजी वे में जो है ऐसे क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए जो कैंक्रोइड है इसका क्या होगा, हीमोफिलस ड्यूक्री। नेक्स्ट जो बच गया आपका जेनाइटल एंड एनाल वर्ड्स, इसका इन्फेक्शियस एजेंट आपका H P V, human papilloma virus. तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। तो दोस्तों ये थे अपने ट्वेंटी क्वेश्चन आज के इस मॉडल पेपर के। नेक्स्ट मॉडल पेपर जल्द ही कल आपको प्रोवाइड करेंगे, उसके बाद आपको उसकी आंसर की भी हम प्रोवाइड करवा देंगे। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर ले ताकि आपको हर एक अपडेट जल्द से जल्दी मिलते रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक का आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.